बच्चों नमस्कार, chouhaniya education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम ओलंपियाड परीक्षा 2023-24 माध्यमिक स्तर कक्षा 6 से 8 जन शिक्षा केंद्र स्तर पर जो प्रश्न पत्र आज की दिनांक में संपन्न हुए हैं, जिसमें कुल प्रश्नों की संख्या 130 थी और समय 3 घंटा आपको दिया गया था, जिसमें सभी प्रश्न जो है आपको करना था और आपने किए होंगे। तो आपका जन शिक्षा स्तर पर प्रश्न पत्र कैसा हुआ होगा वो तो आप समझ सकते हैं, लेकिन हमारे द्वारा इस वीडियो में 130 प्रश्नों के मॉडल आंसर को बताया जा रहा है, जो आपके लिए बहुत आवश्यक है और आप इससे मिलान कर सकते हैं। तो हम इस मॉडल आंसर को देखेंगे। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो कृपया कर चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक एवं शेयर जरूर करें, जिससे कि हमारे आने वाली हर महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बच्चों हम देखेंगे इस प्रश्न पत्र में छह भाग हैं, सभी भागों का अलग-अलग मूल्यांकन किया जाएगा। सभी भागों के सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। तो हम ज़्यादा समय न लेते हुए हम प्रश्न और आंसर को देख लेंगे। तो प्रश्न है कि दुश्मन का विलोम है तो मित्र है। सर का सर शब्द का अर्थ है तालाब। कुहू कुहू शब्द है युग में। दूरदर्शिता में कौन सा शब्दांश प्रत्यय है? ता है। बचाल शब्द के लिए वाक्यांश होगा जो बहुत बोलता हो। जटाकुर का सही संधि विच्छेद है तो जटाधन अंकुर। हिंदी में कारक के भेद हैं आठ हैं। पर्वत का पर्यायवाची है अचल। अगला प्रश्न है नौवां, भारत कृषि प्रधान देश है, इस वाक्य में भारत है व्यक्तिवाचक संज्ञा। पिताजी का पत्र आया वाक्य में रेखांकित शब्द का अनेकार्थी शब्द है चिट्ठी। इनमें से कहावत है नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, ये कहावत है। प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती है, उसे कहते हैं चौपाई छंद कहते हैं। मुकेश भोपाल पहुंच गया होगा वाक्य है तो संदेह वाचक वाक्य है। देख सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए, इस पंक्ति रस है करुण रस है। माला सुंदर फूल पिरोए गए हैं में विशेष है फूल है। इसके बाद अगला प्रश्न है कमला घर जाती है उदाहरण है साधारण वाक्य का उदाहरण है। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नील गगन में उड़ते बादल जैसे हो अंबर का काजल, प्यासी होती जब धरती बरसा जाते भी भरकर जल, छम छम करती बूंदें नीचे नाचे, बजती है बरखा की पायल, सावन भादों में लहराता धरती का हरियाला आंचल, चलती है जब तेज हवाएं बज उड़ती है घर की शक्ल। इसमें सावन भादों में किसका आंचल लहराता है? धरती का। बादल को अंबर का काजल क्यों कहा गया है? बादल उड़ते रहते हैं। घर की शकल क्यों बल उड़ती है? तेज हवाओं से। घर की सांकल क्यों बल उड़ती है? तेज हवाओं से। अंबर का शब्दार्थ क्या है? आकाश। कहानी हाथी में हाथी ने शेर के साथ क्या किया? अपना मित्र बना लिया। कहानी समंदर की छोटी मछली में कौन सी मछली कहाँ जा जाना चाह रही थी? नदी में। पुस्तक माप नहीं करने वाला बंदर में बंदर ने कमल के नाल का उपयोग किसके लिए किया था? हम इसका उत्तर देखेंगे, पानी पीने के लिए। कहानी माप नहीं करने वाला बंदर में नरभक्षी ने खालिस्तान का हार पहन रखा था, हड्डियों का। पुस्तक गलती में भयंकर खालिस्तान से डर डर कर किसी भी जानवर ने उस जंगल में खालिस्तान नहीं रखा। तूफान और पंजे इसमें आ जाएगा, भयंकर के तूफान और यहाँ आ जाएगा पंजे। कहानी सुस्त कौवा में गिलहरी ने उसके हिस्से की फसल का क्या किया? पानी में बहा दिया। पुस्तक जीवन का मूल्य में गुरु ने विद्यार्थियों से क्या लाने को कहा? सूखे पत्ते लाने को कहा। पुस्तक लाल खरगोश में खरगोश का रंग कैसे बदला? पत्ते खा करके। कहानी मेंढक और कुआं में दोनों मेंढकों के बीच वाद विवाद क्यों हुआ? पानी से बाहर आने के लिए। कहानी मेंढक और मूसा के अनुसार रिक्त स्थान भरिए, क्योंकि खालिस्तान नहीं और हुई खालिस्तान और सूख गए। तो इसमें जो आएगा सी, वर्षा कुएं तालाब। इसके बाद देखेंगे अगला, अत्र विशाल वृक्ष अस्ति वाक्ये विशेषणम पदम विशेषण पदम अस्ति, तो इसमें विशाल आ जाएगा। पठ धन तुमुन प्रत्यय युक्तम पदम अस्ति, पठितुम आ जाएगा इसमें। इसके बाद इसमें का धन आ धन मा धन आ धन ला धन आ धन मा इत्यस्य मेले नेन शब्द भवति, कमलम आ जाएगा इसमें। अश्व इत्यस्य वर्ण विच्छेदम चुनु अश्व धन वह आ जाएगा इसमें। इसके बाद देखेंगे चित्र बालकः किम करोति लिखति, चित्रम दृष्ट्वा स्त्रीलिंग चुनत बालिका, चित्र देख करके हमको चुनना है स्त्रीलिंग, तो इस तरह से हम चयन कर सकते हैं। निम्नलिखितेषु प्रथमः स्वर्णवर्णः अस्ति, आ जाएगा। कृष्णः मृगः अस्ति, अस्मिन् वाक्ये विशेष पदम अस्ति, तो मृगः आ जाएगा। इसके बाद विनयात यति पात्र ताम आ जाएगा। अगला है प्रकाश इति शब्दे उपसर्ग अस्ति, प्र आ जाएगा। विलोम शब्दानाम उचित मेलनम चुनोत, तो इसमें हम इसका उत्तर देखें तो इसका उत्तर जो है हम यहाँ पर देखेंगे शी घा गा घा ये वाला जो है इसमें आ जाएगा। इसके बाद में भानु पदस्य पर्याय पदम अस्ति, सूर्य आ जाएगा इसमें। गुरुत्तमः इति पदे प्रत्यय अस्ति तो तमप्य आ जाएगा इसमें। स्वर्ण स्वर वर्ण मेलन नेन भवति, व्यंजन संधि आ जाएगा। चित्रे पुस्तकानि संधि चित्रम दृष्ट्वा उचित संख्या चितुन, तो इसमें त्रीणी आ जाएगा, तीन संख्या इसमें दिख रही है। स पुस्तकम पठति इत्यस्य मन वाक्य सर्वनाम पदम चिनुत, तो स आ जाएगा। लट्ठे लकारस्य उदाहरणम अस्ति, बालकः पठति। इसके बाद देखेंगे अगला हम प्रश्न, अधोलिखित गद्यांशं पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गया ऋषि, जन्मभूमि स्वर्गात् उत्कृष्टता अस्ति, सा लोकानां शरणदायिनी विविध खाद्य पदार्थानां प्रदायिनी च अस्ति। वैदिक ऋषि कथयति माता भूमि पुत्रोऽयं पृथिव्यां परस्परम् ऐक्यं भावनां विना राष्ट्रं कदापि समृद्धं न भवति। अतः अस्माभिः स्वार्थ परित्याज्यस्य देशस्य देशवासिनां च सेवायां सतां करणीया। अब इसमें जो प्रश्न बने हुए हैं, जन्मभूमि गरीयसी स्वर्ग स्वर्गादपि, इसमें आंसर आ जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, माता भूमि पुत्रो अयम प्रद्वाय इति कथयन्ति, तो वैदिक ऋषि, वैदिक ऋषि ने कहा था। देशवासी नाम सताम करणीय सेवायाम। इसके बाद हम देखें अगला प्रश्न है, choose the correct option to fill in the blanks. Ravi Khalistan Mohan played well, तो एंड, एंड आ जाएगा इसमें। The farmer wake up at आ जाएगा इसमें, सनराइज। इसके बाद में द फिल्म वाज डायरेक्टेड, तो बाय आ जाएगा इसमें ए वाला ऑप्शन। बिलो वाले इस द, इसमें क्या आ जाएगा, लेगेस्ट लार्जेस्ट आ जाएगा डी इसमें। फिर अगला है प्रश्न है, the super latest degree of party से, तो पार्टिस, इसमें सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद में चूज द मिसिंग लेटर, यानी जो मिस हुए हैं, तो स्टार यहाँ, यहाँ क्या जाएगा ए, और यहाँ हो जाएगा जी। मिसिंग वर्ड हमको चुनना है तो ए और जी आ जाएगा। फिर ए एन सी, तो यहाँ ओ यू यू आ जाएगा यहाँ पर, तो ये। फिर इसके बाद में देखेंगे चूज द करेक्ट साइनम, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो इसका जो आंसर है ओल्ड एंड वैल्यू, यानी ए वाला जो उसका है आंसर आ जाएगा। इसके बाद इसका टेस्ट फुल, यहाँ पर इसका उत्तर बी आ जाएगा। इसके बाद है साठवां प्रश्न का एब्सेंट प्रेजेंट आ जाएगा। इसके चूज द करेक्ट एट हमको क्या करना है, इसके विपरीत करना है, तो यहाँ पर हमें एब्सेंट का प्रेजेंट हो जाएगा, विपरीत शब्द चुनना है। इसके बाद में now choose the correct spelling, correct spelling हमको सुधारना है इसमें, तो इसमें सी आ जाएगा, इसमें बी आ जाएगा तिरसठवा वाले प्रश्न में, और चौंसठवें में डी आ जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे पैंसठवा जो प्रश्न है इसका आंसर हम देखें तो यहाँ पर सी आ जाएगा इसका आंसर। छियासठवां प्रश्न का ए, सड़सठवां प्रश्न में बी, अड़सठ में डी, उनहत्तर में बी और सत्तर में ए। इस प्रकार से हम इन प्रश्नों के आंसर मिला लेंगे। इसके बाद इकहत्तरवां प्रश्न है, इसमें से कौन सा खाना पकाने का ईंधन सबसे अधिक पर्यावरण के अनुकूल है? तो सूरज की रोशनी, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर इसके बाद में अगला प्रश्न का उत्तर है बी। प्रश्न पूछा गया कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए लाभदायक आहार है, तो अंकुरित आहार डी इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद में देखेंगे मधुमक्खियों के छत्ते में रानी मधुमक्खी की विशेषता होती है, केवल अंडे देती है, सी इसका सही आंसर आ जाएगा। चौहत्तरवां प्रश्न है, जब रेलगाड़ी तेज गति से चलती है तो बाहर की वस्तु किस प्रकार दिखाई देती है? सी इसमें सही आंसर हो जाएगा, विपरीत दिशा में दौड़ती हुई। इसके बाद अगला प्रश्न है, यदि कोई कंपनी हमें एक नया वाहन जैसे मिनी बस का डिज़ाइन करने का मौका दे दे तो पर्यावरण की सुरक्षा हेतु किस ईंधन का उपयोग करने वाले वाहन का डिज़ाइन करोगे? तो C N G, C N G हम सी इसमें सही आंसर कर देंगे। इसके बाद रात में जागने वाले जानवरों जैसे उल्लू, चमगादड़ आदि की को सभी वस्तुओं का रंग दिखाई देता है, तो कौन से बी इसमें जाएगा, सफ़ेद और काला।
फिर इसके बाद में नेत्रहीन लोग ब्रेल लिपि में पुस्तक पढ़ते हैं तो छूकर और महसूस करके ये इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे हम, यदि सारे जंगल नष्ट हो जाए तो आपके विचार से पर्यावरण पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका उत्तर आ जाएगा पर्यावरण का बी बी पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हमारा शरीर बन, बनाता है, क्या बनाता है? डी, विटामिन डी बनाता है। इसके बाद देखें हम, कॉलम आई का मिलान कॉलम कॉलम फर्स्ट और सेकंड से करिए। कॉलम फर्स्ट और सेकंड से हम मिलान करेंगे यहाँ पर, तो इसका सही आंसर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमें बी जो है सही आंसर इसमें हो जाएगा। जलीय पौधे में अनुकूलता पाई जाती है, अनुकूलता पाई जाती है जलीय पौधे में, तो कथन ए, कथन ए क्या है? अब यहाँ कथन ए देखिए आप, एक दो तीन, कथन ए में एक दो तीन, ये तीनों चीज़ हैं, तो ए आ जाएगा इसका। फिर सूची एक और दो को सम्मिलित करिए, तो इसमें ए आ जाएगा, ए वाली जो सूची है इसका सही आंसर ए आ जाएगा। इसके बाद तिरासी है, विद्युत धारा के प्रभाव को रोकने या प्रारंभ करने के लिए अपनाई जाने वाली युक्ति है स्विच। इसके बाद में अगला प्रश्न हम देखें तो किसी पदार्थ के विलयन को गर्म करने से उसकी विलेयता पर निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है? तो घटती है। एक नमीयुक्त रोटी ब्रेड को दो तीन दिन रखने पर उसमें एक रोटी रोए जैसी हरी संरचना दिखाई देने लगती है, संरचना है कवक, तो सी इसका सही आंसर आ जाएगा। समुद्र की ओर से आने वाली वायु कहलाती है जल समीर कहलाती है। सूक्ष्मांत्र की आंतरिक भित्ति पर पाए जाने वाली संरचना दीर्घ रोम का प्रमुख कार्य है, तो सी इसका सही हो जाएगा, पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तल क्षेत्र बढ़ाना। इसके बाद में बोझों की सफ़ेद शर्ट पर लगा हल्दी के धब्बों को साबुन से धोने पर वह लाल हो गया क्यों? तो साबुन का विलयन क्षारकीय होता है इसलिए हो जाता है, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद नवासीवा प्रश्न है, एक चुंबक के एक ध्रुव को दूसरे चुंबक के ध्रुव के समीप लाने की विभिन्न स्थितियां कॉलम एक में दर्शाई गई है, कॉलम दो में स्थिति के परिणाम को दर्शाया गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो हमको ये रिक्त स्थान की पूर्ति हमको करना है, तो हम यहाँ पर देखेंगे इसका जो आंसर है सी, प्रतिकर्षण और आकर्षण। इसके बाद अगला प्रश्न है, मैं एक कोशिका हूँ जो रक्त में पाई जाने वाले रोगाणु को नष्ट करती है, मेरा नाम है श्वेत रक्त कणिकाएं, इसमें बी सही आंसर है। इसके बाद में एक बगीचे में कुल फूलों की संख्या को प्रदर्शित करने का सही तरीका है छः गुणित चार, क्योंकि छः गुणित चार यहाँ पर हम प्रदर्शित कर देंगे। अब इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न है, चित्र के अनुसार दिए गए एक बटे दो में कितने एक बटे आठ आठ भाग है, तो हम ये सही अंतर कर देंगे दो। इसके बाद में दिए गए चित्र के तुल्य भिन्न को दर्शा रहा है चित्र कौन सा, तो कौन सा दर्शा रहा है? सी, इसका सही आंसर है। अगला है छः और अट्ठाईस का है भाज्य संख्याएं हैं, फिर अगला प्रश्न है, दस, पंद्रह और तीस से विभाज्य दो अंकों की सबसे छोटी संख्या है तीस, बी आ जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, पचास विद्यार्थियों के कक्ष में बारह फुटबॉल, चौबीस क्रिकेट और बाकी टेनिस पसंद करते हैं। टेनिस पसंद करने वाले विद्यार्थियों का कुल विद्यार्थियों की संख्या से अनुपात तो सात दशमलव पच्चीस आ जाएगा इसका बी, इसका सही आंसर। यदि सोनम आठ के दाईं ओर चार कदम चले तो वह किस संख्या पर पहुंच जाएगी? तो माइनस चार पर पहुंच जाएगी, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला है, प्रथम सात प्राकृतिक संख्याओं का मध्य क्या होगा? सी उत्तर इसका चार हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक कोण नब्बे अंश से कम है तो इसका संपूरक कोण होगा, क्या होगा? ए नब्बे अंश से अधिक। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक पहिए की परिधि 132 सेंटीमीटर है तो पहिए का व्यास होगा 21 सेंटीमीटर होगा, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद एक सौ एक प्रश्न है, आठ अंश धन छः अंश कोष्टक बंद गुणित पाँच अंश का मान निम्नलिखित में किसके बराबर होगा? तो ये इसका सही आंसर दो के बराबर होगा। अगला है, एक बगीचे में चार खड़ी क्यारियां हैं, हर क्यारी में छः फूल ही फूल हैं। इस बगीचे के कुल फूलों की संख्या लिखने का सही तरीका बताइए। तो यहाँ पर हम देखें छः गुणित चार इसका सही तरीका हो जाएगा, छः चौ चौबीस फूल हो जाएंगे यहाँ पर। इस तरह से हम इसको सही हल कर लग कर लेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है एक सौ तीन, दिए गए चित्र के तुल्य भिन्न को दर्शा रहा है, कौन सा क्या दर्शा रहा है जी? A B C D, C दर्शा रहा है। फिर घड़ी की घंटे वाली सुई कहाँ रुकेगी यदि वह प्रारंभ करे तो पाँच से से और दो ऋतुज कोण घूम जाए, तो इसका सी सही आंसर हो जाएगा पाँच। अगला प्रश्न है, चित्र में तुल्य भिन्न है, तुल्य भिन्न कौन सी है? देखिए आप, ए ए फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड तुल्य भिन्न है, दोनों की तुलना की जा सकती है। इसके बाद देखिए आप अगला, रवि और रीना के बीच नब्बे को दो अनुपात तीन में बांटने पर रवि का हिस्सा है तो छत्तीस आएगा इसका हिस्सा दो अनुपात तीन में बांटने पर, तो बीस का सही आंसर। फिर है अगला प्रश्न, दो एक्स माइनस सात और माइनस एक्स धन दो का योग होगा, तो सी इसका एक्स माइनस पाँच होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है एक सौ आठ, एक समद्विबाहु त्रिभुज में सममित रेखाएं होती है, सी तीन। एक घन में किसी वर्गाकार पिरामिड से कितनी फलक अधिक अधिक होती है? तो इसमें हम कितनी फलक अधिक होती है इसमें हम देखें तो एक फलक डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है जो जिसका आंसर ए है धनात्मक परिमेय। अगला प्रश्न है, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद में देखें हम, इंडिया शब्द की उत्पत्ति का संबंध किस नदी से है? सिंधु नदी से है। आरंभिक मानव किस प्रकार के वस्त्र पहनते थे? जानवरों की खाल के वस्त्र पहनते थे। चौथ शब्द का प्रयोग होता था, मराठों द्वारा लिए जाने वाले मार्ग करके लिए गए। बी इसका सही आंसर हो जाएगा। बारहवीं शताब्दी में कल्हण द्वारा रचित प्रसिद्ध ग्रंथ है राजतरंगिणी। सी इसका सही हो जाएगा। तो अगला प्रश्न है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचाने में लगभग कितना समय लगता है? तो आठ मिनट लगता है। सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद उष्ण कटिबंधीय घास स्थल में कौन सा जानवर पाया जाता है? तो जिराफ यहाँ पर पाया जाता है। जिराफ इसमें हम गोला लगा देंगे। इसके बाद देखिए अगला, ग्यारह को रोमन संख्या में लिखा जाता है, तो कैसे लिखा जाता है? सी इसका सही आंसर हो जाएगा। हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है, मेजर ध्यानचंद को जाना जाता है। इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न हम, टोक्यो ओलंपिक में भारत के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता था? तो नीरज चोपड़ा ने जीता था। अगला है, लता मंगेशकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, महातूफान बिपरजॉय से सबसे अधिक प्रभावित राज्य, तो इससे सबसे अधिक प्रभावित राज्य जो है वो गुजरात है, तो इसके में गुजरात में हम गोला लगा लेंगे। इसके बाद देखिए, वर्ष 2023 आईपीएल की विजेता टीम है चेन्नई सुपर किंग ए, इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद में वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू, बी इसका सही आंसर आ जाएगा। फिर मध्य प्रदेश के किस नदी तट पर कुंभ का मेला लगता है? क्षिप्रा नदी पर लगता है, सी इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला है, मध्य प्रदेश का कौन सा शहर संस्कार धानी के नाम से जान प्रसिद्ध है? तो जबलपुर को कहते हैं, ए इसमें आ जाएगा। फिर इसके बाद में भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के जनक जिन्हें सिंबल ऑफ नॉलेज के नाम से भी जाना जाता है तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जाना जाता है, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद एक सौ तीसवां प्रश्न है, भारत के किस राज्य में जनजाति समुदाय नहीं है? तो हरियाणा, इसमें ए सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार हमारे ओलंपियाड परीक्षा 2023-24 जो माध्यमिक स्तर के लिए 6 से 8 तक के संपन्न हुई थी, जिसमें हम इस प्रकार से अपने अंकों की गणना कर सकते हैं कि आपने कितने सही प्रश्न हल करके परीक्षा से आए हैं और आप कितने अंक आपको प्राप्त हो सकते हैं। तो इस प्रकार से यह मॉडल आंसर हमारे द्वारा तैयार किया गया है। आशा है बच्चों आपको यह मॉडल आंसर से मिलान होने पर आपको पसंद आएगा। इसी तरह और अन्य शैक्षणिक गतिविधि के लिए चैनल में जुड़े रहें। धन्यवाद।